बड़ी बात कही है यहाँ पर कि भाई भरोसा जो कांग्रेस के बड़े नेता हैं वो अपने आप में जगह नहीं पाए और इसीलिए ये स्थिति हुई। कमलेश गुरु जी, जो बात यहाँ पर बढ़ाई है प्रकाश जी ने, कितना आपको लगता है कि वाकई आप 2018 में भी सरकार चला सकते थे, आप अपनों को ही साथ जोड़कर नहीं रख पाए, अब किस बिना पर आप पर भरोसा किया जाए?
ये सवाल तो है, बिल्कुल जीवन सवाल है, लेकिन यही हालात आज भाजपा के उसमें भी है। छह छह आठ आठ कद्दावर नेता आ गए हैं जो पीएम लेवल का लेवल रखते हैं, वो स्टेट में कैसे काम करेंगे, जीत के आएंगे तो वो, वो
ये तो ये तो कैडर को कैडर को उत्साहित करने के लिए भी एक स्ट्रेटजी।
राजनीति के जानकार जो हैं उन्होंने अपनी वोटिंग इस मुद्दे पे की है, निश्चित ही।
नहीं, अगर जी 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 प्रकाश जी,
देखिए, बीजेपी की रणनीति मुझे लगता है, एक पत्रकार के रूप में मुझे लगता है कि बीजेपी की रणनीति ये थी कि जो सीटें हम हार चुके थे, ऐसी पिचहत्तर सीटों में से सात सीटों पर, एक सीट छोड़ दीजिए प्रहलाद पटेल वाली नरसिंहपुर की, बाकी सात सीटों पर उन्होंने अपने कद्दावर नेता खड़े किए। ये सभी सीटें बीजेपी पिछले चुनाव में हारी हुई थी। अगर इन सात सीटों में से, प्रहलाद पटेल की सीट छोड़ रहा हूं, सात सीटों में से पांच सीटें भी बीजेपी जीत लेती है तो ये बीजेपी की जीत होगी, क्योंकि ये सीटें पिछली बार हार चुकी थी। तो बीजेपी की पांच सीटें बढ़ जाएगी इस तरीके से। तो रणनीति के तौर पर ये बिल्कुल सही रणनीति रही। अगर आप बर्ड आई व्यू से देखें तो लगता है कि एक सही जहां भाई हमारा ये पाया कमजोर है, ये पाया कमजोर है, हमारे कुछ पाए कमजोर है, उन कमजोर पायों को हमने मजबूत कर दिया, उन्हें सीमेंट लगा दिया, तगड़े कर दिए, तो इससे बीजेपी को फायदा होगा।
केवल उस एक सीट नहीं बल्कि उससे जुड़ी हुई करीब आधा दर्जन दर्जन भर सीटें इफेक्टेड हुई होंगी।
बिल्कुल हुई होंगी। अब जैसे कैलाश विजयवर्गीय, कैलाश विजयवर्गीय इंदौर की राजनीति छोड़ चुके थे, राष्ट्रीय राजनीति में चल गए थे, चार बार के महासचिव, हरियाणा में सरकार बनाने में बड़ी भूमिका निभाई, बंगाल में तीन सीटों से सत्तर सीटें ले आने वाला कोई छोटा व्यक्ति नहीं है, बड़ा नेता है। वो व्यक्ति अगर इंदौर में खड़ा है, लोगों के पास जा रहा है, तो चुनाव प्रभावित होगा ही। और कैलाश विजयवर्गीय ने जिंदगी में कभी कोई चुनाव हारा नहीं है, कोई भी चुनाव नहीं हारा, चाहे कहीं से भी खड़े हुए हो। तो मुझे लगता है कि ये बीजेपी की रणनीति बिल्कुल सही रही। कांग्रेस यहाँ पिछड़ गई। कांग्रेस के उनचालीस लोग हैं, थर्टी नाइन लोग हैं, नेता हैं, जो निर्दलीय खड़े हुए या बसपा से खड़े हुए या सपा से खड़े हुए, आम आदमी पार्टी से खड़े हुए। तो ये सब लोग पिछले चुनाव में दो हज़ार अठारह के चुनाव में तिरतालीस फोर्टी थ्री सीट्स ऐसी, ऐसी थी जो तीन प्रतिशत के अंतर से फैसला हुआ था। ये उनचालीस उम्मीदवार कहीं निर्दलीय होंगे तो ये हजार, दो हजार, तीन हजार वोट काटेंगे। आप अंदाज लगाइए कि तीन हजार वोट अगर कांग्रेस के कट के अलग हो गए और दूसरी पार्टी में चले गए तो दूसरी पार्टी को इतने वोट बढ़ गए।
18 में दो दर्जन से ज्यादा सीटें ऐसी थी जो बहुत नियरेस्ट हजार डेढ़ हजार वोट के नियरेस्ट हार जीत का परिणाम आया।
जी हाँ, तीन प्रतिशत तीन प्रतिशत से कम अंतर वाली तैतालीस सीटें थी। अब जैसे महू की बात कर लें, महू में दर, अंतर सिंह दरबार बड़े योग्य नेता थे, ऐसा मुझे लगता।
फंसा दिया है, वो कह रहे हैं भाई अंतर सिंह दरबार अरे अगर जी,
अब कांग्रेस ने बीजेपी से आए व्यक्ति को टिकट दे दिया और जो आदमी तीन बार से दो बार का विधायक रह चुका है, तीन बार हार चुका, हार गया ना, संघर्ष किया था उसने, उसके जीतने की संभावना थी, लेकिन उसे टिकट नहीं दिया। तो कांग्रेस ने गलत लोगों को टिकट दिए हैं कई जगह। हालांकि सभी हमारे मित्र हैं, शुक्ला जी भी हमारे मित्र हैं, लेकिन मुझे लगता है कि उनकी जगह अगर दरबार को टिकट मिलता तो वो सीट आने की संभावना ज्यादा होती।
हालांकि पिछला चुनाव भी अगर हम जिक्र करें, उषा ठाकुर बहुत ज्यादा वोटों से नहीं जीती थी, करीब चार से पांच हजार वोटों का डिफरेंस था यहां पर। लेकिन एक एक सवाल जरूर उठेगा कि भाई बड़े बड़े नेताओं को भी मालूम नहीं था, कैलाश विजयवर्गीय जी को भी कह रहे हैं कि नहीं मालूम था टिकट मिल रहा है। ये संदेश तो पार्टी ने दे ही दिया कि भैया पार्टी प्रायोरिटी है, पार्टी प्राथमिकता है, आपको कहीं से कहीं भी पहुंचाया जा सकता है।
जरूर इसी यही कारण है कि सात बड़े नेताओं को विधानसभा के चुनाव लड़ाए गए। हालांकि मामले फंसे हुए हैं, दिमनी हो, दतिया हो या इंदौर एक हो, सभी जगह मामला फंसा हुआ है। जीतेंगे हारेंगे वो अलग मसला है वोटर ने। हालांकि इसमें युवा जो वोटर है वो ये चीज नहीं देख रहा, वो अपना भला देख रहा है, विकास देख रहा है, उसको बेनिफिट्स जिन जो पार्टियां देती रही हैं वो उसने उसके फेवर में वोट किया है।
नहीं तो युवाओं में कांग्रेस को लगता है कि उसके फेवर में जा रहा है बाईस लाख वोटर,
ऐसा तो नहीं मान सकते, लेकिन ये फिफ्टी फिफ्टी का है सारा मामला।
आधार क्या लगता है फिफ्टी फिफ्टी क्यों?
कुछ पॉलिसीज हैं जो युवा युवा किसी राजनीतिक दल से एकदम नहीं जुड़ता, वो स्वतंत्र।
अच्छा, अच्छा, इस बाईस लाख वोटर में वो वोटर भी हैं जो लाडली लक्ष्मी हैं, बीजेपी सरकार की योजनाओं का लाभ, वो युवा वोटर भी हैं पहली बार जिन्हें साइकिल मिली है, जिन्हें लैपटॉप मिला है, वो भी इंपैक्ट डालेगा क्या?
बिल्कुल डालेगा सर। मैंने आपको कहा कि हर व्यक्ति अब ये देखता है कि मुझे क्या मिल रहा है, ये बहुत बड़ा फैक्टर है, क्योंकि आज की डेट में यदि डेवलपमेंट हो रहा है तो ये सभी का काम है, पर मुझे क्या मिल रहा है। हर परिवार ये देखता है, चाहे लाडली बहना की बात करो, चाहे युवा की बात करो, चाहे दिव्यांग की बात करो, हर व्यक्ति चाहेगा कि मुझे क्या मिल रहा है। यदि रोजगार मिल रहा है तो मैं आपके पक्ष में हूँ, मुझे यदि मेरे घर में बारह सौ पचास आ रहे हैं तो शायद मैं आपका सपोर्ट कर सकता हूँ। मुझे रोजगार के लिए आप कुछ नई चीजें प्रोवाइड करवा रहे हैं तो मैं आपके पक्ष में हूँ। ये सारी चीजें आज के समय में एक बड़ा फैक्टर है। लेकिन यदि मध्य प्रदेश के चुनाव की बात करो तो मध्य प्रदेश के चुनाव और मध्य प्रदेश की जनता स्थायित्व चाहती है। आप हमारे पुराने बैकग्राउंड की बात करोगे तो पंद्रह साल लगातार दिग्विजय सिंह को लगातार जितवाया, वो स्थायित्व चाहते थे। लेकिन उसके बाद जो बदला तो उन्होंने ये देखा कि यदि बीजेपी अच्छा काम कर रही है तो भारतीय जनता पार्टी को लगातार जितवाया।
आप कह रहे हैं स्थायित्व चाहती है जनता, लेकिन कुछ देर पहले आपने एक बात कही थी नेक टू नेक फाइट है, तो ये फिर दो हज़ार अठारह जैसा मसला ना फंस जाए, फिर जनता कहां, कोई अंडर वाकई अंडर करंट है?
देखिए, पिछले चुनाव में जो नेक टू नेक फाइट थी और जिसमें कांग्रेस ने लीड किया था, उसका एक बड़ा फैक्टर यह भी था कि बीजेपी जो है वो कहीं ना कहीं ओवर कॉन्फिडेंस थी अपने विकास को लेकर।
उन्होंने किसानों के मुद्दे को दरकिनार किया। यही कारण था कि किसानों ने उन्हें बहुत बड़े लेवल पे कांग्रेस को चुना और बहुत कम मार्जिन के साथ में बहुत सारी सीटें आपको देखने को मिली। तो मैं बार बार ये कह रहा हूं कि आदमी ये देखता है कि मुझे क्या मिल रहा है। किसानों ने ये देखा कि मेरा कर्ज माफ हो रहा है, यदि मेरा कर्ज माफ हो रहा है तो मैं आज कांग्रेस के साथ हूं, मेरा कर्ज माफ आप ये नहीं कर रहे हो तो मैं बीजेपी के साथ हूं। वही लाडली बहना के साथ भी होगा, वही बेरोजगारी, रोजगार आप क्या प्रोवाइड करवा रहे हैं, क्या दे रहे हैं आप मुझे और मेरे परिवार को क्या दे रहे हैं, वो आज की डेट में जनता देखती है सर। वो जनता देख रही है, वो उसी के आधार पे आज की डेट में वोट होगा और वही वोट।
कांग्रेस से एक आधार बार बार या एक बेस जरूर लेती आई कि भाई हमें पंद्रह महीने मौका मिला, हमें सरकार चलाने का पर्याप्त समय ही नहीं मिला, अगर मिलता तो सारे वादे पूरे कर।
देखिए, प्रकाश जी ने अभी बहुत अच्छी बात कही। उन्होंने साफ तौर पे कहा कि यदि एक आप अपने तीन लोगों में ही सामंजस्य नहीं बिठा पाते हैं तो आप सरकार में बैठने लायक कैसे हो पाएंगे। यदि आपने आप लोगों के बीच में ही सामंजस्य नहीं था, सही कहा प्रकाश जी ने कि कोई पैसे का लालच नहीं था ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ, वे सम्मान को लेकर गए थे। यदि उन्हें प्रॉपर सम्मान मिल जाता तो शायद आज पांच साल सरकार चलाते, बेहतर काम कर रही थी कांग्रेस। पंद्रह महीनों के कार्य में भी उन्होंने बेहतर काम करके दिखाया है। यदि वो पंद्रह आगे के और बाकी का जो साढ़े तीन साल का कार्यकाल है वो
बहुजन समाज पार्टी से लाए एक राज्यसभा की सीट उन्हें दे दी बजाय सिंधिया के, बड़ा कारण रहा।
देखिए, बहुत सारे कारण है, बहुत सारे कारण है, कोई एक कारण नहीं कहा जा सकता। लगातार एक नासूर बनता है, यदि किसी चीज को फटने के पीछे बहुत सारे कारण होते हैं, वही कारण सामने नजर आया और वो अपने कुनबे को नहीं संभाल पाए, ये उनकी खामियां थी। यदि kamalnath उन्हें सेट करते, दुनिया भर, आप यदि किसी परिवार में बैठे हैं तो अपने परिवार के सारे लोगों को सामंजस्य बिठाने के लिए कई जतन करते हैं, वो जतन की कमी थी। वो जतन होते तो शायद आप साढ़े तीन साल और काम करते, और यदि आप साढ़े तीन साल काम कर पाते तो मुझे लगता है कि आने वाले पंद्रह सालों तक कोई आपको हिला नहीं सकता। लेकिन आप पंद्रह महीने भी प्रॉपर काम नहीं कर पाए। यही कारण था कि अब बीजेपी साढ़े तीन साल काम कर पाई, साढ़े तीन सालों में लगातार वो अपना काम दिखा पाई। आप काम दिखाते, बैठ के काम करते, पंद्रह महीनों में जो किया वो आगे के काम, आगे के समय भी करते तो शायद हिलाना मुश्किल होता, आपके पाँव जो है वो जम जाते।
बिल्कुल, हेमंत शर्मा जी को लगता है कि पांच साल पूरे अगर सरकार चला के दिखाती कांग्रेस तो शायद और बड़ा मौका मिलता। प्रदीप जोशी जी, युवाओं को लेकर एक बार बार बीजेपी दावा करती कि अगर युवाओं का कुछ वोट कांग्रेस को जाता भी है तो उन्होंने दिग्विजय सिंह सरकार का शासन नहीं देखा, काम नहीं देखे, तो शायद चला जाए कुछ वोट।
निश्चित रूप से। और युवा जो है, युवा मतदाता पे एक जो क्षणिक माहौल जो बनता है वो भी बहुत असर डालता है। और जैसा कि अभी इस पूरी बातचीत का जो कंक्लूजन निकल के आया है, ललित उपमन्यु जी ने बड़ी अच्छी बात बोली कि कमिटेड वोट अपनी जगह पर है, बीस परसेंट वोट जो मूव होता है वो ही फैसला कर देता है चुनाव का। तो वो फैसला योजनाओं का आता है, मिलने वाले लाभ का आता है, तो क्षणिक रूप से जो किए गए चुनावी वादे हैं वो भी असर डालते हैं। तो वो जो वोट का मूवमेंट है, जो मूव होता है वोट, वो सरकार बनाने और बिगाड़ने में बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करता है।
प्रकाश जी, आखिरी एनालिसिस, छोटा सा एनालिसिस, और दर्शकों को जरूर कम से कम समझ आनी चाहिए, बात पहुंचनी चाहिए दिल तक।
मालवा निमाड़ की बात करें तो यहाँ बहुत तगड़ा संघर्ष है। प्रॉपर इंदौर जिले में नौ सीटें हैं, यहाँ इंदौर जिले में बीजेपी की बढ़त है। पांच चार या छह तीन होगा, बीजेपी को पांच या छह सीटें मिल सकती हैं। लेकिन निमाड़ के दूसरे इलाकों में, Madhya Pradesh के आदिवासी अंचलों में जितना प्रभाव इस बार कांग्रेस का उतना पहले नहीं देखा गया। आदिवासी वोट कांग्रेस की ओर आकर्षित हैं, इसमें कोई दो मत नहीं। अब उसमें कितनी सीटों को कांग्रेस ला पाती है, कितने वोट को भुना पाती है, मत पेटियों में बटन दबा पाती है, कांग्रेस के ऊपर है। तो कांग्रेस पर यह चीज निर्भर है।
ललित उपमन्यु जी, आखिरी कमेंट आपका, एनालिसिस भी थोड़ा सा जरूर समझाइएगा। आदिवासी वाकई बड़ा फैक्टर है यहां पर, तो क्या इस बार दोनों पार्टियों दल, दलों ने कोशिश की, कौन इंपैक्ट डालने जा रहा है?
देखिए, बेशक निमाड़ में खास तौर पे आदिवासी एक बड़ा फैक्टर है और कई सीटें तो सीधे सीधे कुक्षी वगैरह जो है वो सीधे आदिवासी, अलीराजपुर, कुक्षी, सरदारपुर वगैरह है। यहाँ बेशक कांग्रेस बहुत मजबूत है और संभवतः जीत भी सकती है संभवतः, लेकिन ओवरऑल जब अपन बात करते हैं तो आदिवासियों के साथ एक कंफ्यूजन पिछले कुछ सालों में हुआ है कि एक उनका दल नया उनका संगठन बना है जयस, वो जयस की क्रेडिबिलिटी को लेके, विश्वसनीयता को लेके बड़े सारे गड़बड़ियां हुई, क्योंकि कभी वो कांग्रेस के साथ समझौता कर लेते हैं, कभी कहते हैं अकेले लड़ेंगे, कभी उन्हीं में दो फाड़ हो जाती है और उन्हीं का कोई आदमी कांग्रेस से विधायक का चुनाव लड़ लेता है। तो एक जो मजबूत नेतृत्व का जो अभाव आदिवासियों में था, उसका फायदा उठाते हुए दोनों पार्टियों ने अच्छी खासी आदिवासियों में घुसपैठ कर ली। बीजेपी की जो सहयोगी संगठन है, जो अप्रत्यक्ष रूप से साथ होते हैं, वनवासी विकास परिषद वगैरह, उन्होंने आदिवासियों में खूब काम किया है। और सबसे बड़ा उदाहरण मैं आपको महू विधानसभा का दूं, जहां पंद्रह साल से भी कांग्रेस हार रही है, वहां पचपन हजार आदिवासी वोट हैं। उस सीट पे पंद्रह साल से बीजेपी जीत रही है। इस तरह की कई सीटें हैं जहां बीजेपी ने आदिवासियों में अच्छी खासी घुसपैठ की है, लेकिन कुछ सीटों पे बीजेपी कहीं भी आदिवासियों के बीच में नहीं है, जो मैंने अभी आपको बताया, कुक्षी, अलीराजपुर, सरदारपुर वगैरह।
यानी मुकाबला बराबर पे,
बराबर का नहीं कह सकता, मुझे मुझे लगता है कि इस चीज को हटा दें अगर आप, तो बाकी जो चीजें हैं उसको मिला के बीजेपी पिछली बार की तुलना में अपना प्रदर्शन सुधार रही है।
बिल्कुल बीजेपी अपना प्रदर्शन सुधार रही है। अलग अलग मत हैं मालवा निमाड़ को लेकर। Madhya Pradesh का एनालिसिस भी आपने सुना, समझा। Madhya Pradesh को लेकर ग्वाल, माफ कीजिएगा, मालवा निमाड़ के केंद्र इंदौर के जो संपादक हैं वो क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं, और मालवा निमाड़ को लेकर भी एनालिसिस आपने समझा होगा। और यहीं से आप समझ लीजिए कि सत्ता की चाबी निकलने जा रही है। एडिटर्स पोल में आज इतना ही। हम फिर किसी नए अंचल में आपसे मिलेंगे, जानेंगे वहां पे संपादकों की राय आखिर है क्या। धन्यवाद।